अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आज हमारा इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। जैसे कि हम हर चैप्टर के एंड में, जब से टेंथ क्लास की बुक स्टार्ट हुई है, हमने यही देखा है कि हर चैप्टर के एंड में हमने उस से रिलेटेड कोई ना कोई डिज़ीज़ को डिस्कस किया है। तो ये चैप्टर रिप्रोडक्शन से रिलेटेड था, तो इसमें हम सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिज़ीज़ है, वैसे तो बहुत सारी हैं लेकिन आपकी बुक में AIDS को डिस्कस किया हुआ है, तो आज हम इसी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो AIDS को देखते हैं कि AIDS हमारे पास क्या है। AIDS हमारे पास सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, ठीक है, जो सेक्सुअल एक्ट से एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन में ट्रांसफ़र होती है, ठीक है। अगर दोनों पार्टनर में से किसी एक पार्टनर को AIDS है तो वो सेक्सुअल एक्ट करने से एक पार्टनर से दूसरे पार्टनर में ट्रांसफ़र हो जाती है। तो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है हमारे पास जो AIDS कहलाती है, ठीक है। यूँ तो बहुत सारी डिजीज़ेज़ हैं जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होती हैं, बॉडी के fluids से एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन में ट्रांसफ़र हो जाती हैं, लेकिन इनमें से जो सबसे पॉपुलर है वो हमारे पास AIDS है। AIDS हमारे पास क्या है? Acquired Immunodeficiency syndromes, ठीक है। ये किसकी वजह से कॉज्ड होता है? Human Immunodeficiency Virus. ये एक वायरल डिजीज़ है, ठीक है। AIDS जो है ये एक वायरल डिजीज़ है जो वायरस की वजह से होती है, और कौन से वायरस की वजह से? Human immunodeficiency. देखिए इम्यून से रिलेटेड है तो इम्यून हमारी बॉडी का कौन कौन कंट्रोल कर रहा है, यानी हमारी बॉडी का जितना भी immune system है वो white blood cells के ऊपर है, यानी जितना भी इन्फेक्शन होता है हमारी बॉडी में डिजीज़ के अगेंस्ट कौन काम करते हैं? White blood cells. Infections के इन्फेक्शन से जो फाइट करते हैं वो हमारे white blood cells होते हैं। तो देखिए Human Immunodeficiency Virus है जिसको हम HIV virus भी बोलते हैं। तो HIV virus की वजह से जो डिजीज़ काज होती है उसको हम AIDS बोलते हैं, means acquired immunodeficiency syndrome. This virus destroy the white blood cells. अब देखिए बॉडी के जब white blood cells ही डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, सोचें इस AIDS virus में, ये AIDS virus सिर्फ और सिर्फ बॉडी में इंटर होता है और ये जाकर वाइट, इसका जो रिसेप्टर्स है एक्चुअली इस वायरस का जो रिसेप्टर है वो white blood cells है। रेड ब्लड सेल्स के ऊपर, उसकी सरफेस के ऊपर कोई रिसेप्टर ऐसा नहीं है जो इस वायरस को एक्सेप्ट कर सके, इसके रिसेप्टर के तौर पे काम कर सके। ये जाकर अटैच ही white blood cells के साथ होता है और white blood cells को क्या करता रहता है, जिसके ऊपर अटैच होता है उसी को डिस्ट्रॉय करता है। अब देखिए जब हमारी बॉडी के white blood cells ही डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, जिसने हमारी बॉडी का सारा immune system से कंट्रोल करना है, कोई इन्फेक्शन हो गया, कोई डिजीज़ हो गया, उसके फाइट्स में उसके साथ फाइट करना है, तो जब यही डिस्ट्रॉय हो जाएंगे तो सोचेंगे हमारी बॉडी का कितना ज़्यादा जो फंक्शंस हैं वो डिस्टर्ब हो जाएंगे। कोई छोटा मोटा भी इन्फेक्शन होगा हमारी बॉडी में तो वो हमारे लिए बहुत सीवियर एक्ट करेगा, क्योंकि हमारी बॉडी का जो immune system है जिसने एंटीबॉडीज़ उसके अगेंस्ट बनानी है, जब वो ही नहीं होगा तो कोई थोड़ा बहुत फ्लू भी हमारे लिए बहुत डेंजरस साबित हो सकता है, ठीक है। तो this virus destroy the white blood cells, lost resistance against infection. कोई मामूली सा भी अगर उस बंदे को इन्फेक्शन हो जाता है, उस बंदे या बंदी को, तो क्या होगा कि उस उसके लिए वो भी बहुत बड़ा एक इन्फेक्शन होगा। इवन अगर उसको फ्लू ही हो जाता है तो वो भी उसके लिए बहुत बड़ा इन्फेक्शन होगा, क्योंकि उसकी बॉडी के जो अपना immune system है AIDS होने की वजह से वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, ठीक है। ट्रांसफ़र थ्रू बॉडी फ्लूइड, ये बॉडी फ्लूइड से ट्रांसफ़र होता है। देखिए हमारी बॉडी फ्लूइड में क्या है, blood है, और अगर हम देखें तो semen जो मेल जो है वो ट्रांसफ़र करता है सेक्सुअल एक्ट्स के थ्रू फीमेल की बॉडी में, तो blood या semen के थ्रू ये जो बीमारी है दूसरे पर्सनस में ट्रांसफ़र होती है, ठीक है। अपने उस ऑपोजिट जेंडर में या उसके जो पार्टनर है उसकी उसकी बॉडी में ट्रांसफ़र होगा। इसके कॉजेज़ हमारे पास सिर्फ एक सेक्सुअल एक्ट नहीं है। अब देखें कुछ लोगों को अगर AIDS हो जाता है तो वो इस चीज़ को छुपाते हैं कि AIDS पता नहीं खुदा ना खास्ता ये कौन सी बीमारी है और किस वजह से हो रही है, तो लोग इसको छुपाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। इसकी और भी वजूहात हो सकती हैं, सिर्फ इसकी वजूहात सिर्फ एक सेक्सुअल एक्ट नहीं है। कॉजेज़ में क्या है, अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल एक्टिविटीज़। अगर हम अनप्रोटेक्टिवली सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करते हैं या फिर इन्फेक्टेड नीडल्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इन्फेक्टेड नीडल्स, अब देखें कहीं आप किसी हॉस्पिटल में गए, आपको किसी भी वजह से बुखार है या कोई भी आपको कोई बीमारी है, तो अगर वहाँ पर कोई आपने ऐसी सिरिंज यूज़ कर ली है जो ऑलरेडी infected है, उसके ऊपर HIV virus है, मतलब कि किसी की यूज्ड हुई हुई सिरिंज, वहाँ के जो वर्कर्स हैं या वहाँ पर जो नर्सेज हैं वो आपको इन्फेक्टेड नीडल्स यूज़ करा देती हैं, तो भी हमारे पास AIDS हो सकता है, ठीक है। दूसरा हमारे पास infected blood है। अगर किसी का blood किसी पेशेंट को चाहिए तो वो पहले blood को चेक किए बगैर अगर हम उसको लगा देते हैं और उसके blood में ये virus इंक्लूडेड है तो भी AIDS हो सकता है, ठीक है। तो इसका एक एक सिर्फ कॉज नहीं है, सेक्सुअल एक्ट इसका कॉज नहीं है, इसके और भी कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से AIDS जो है वो ट्रांसफ़र एक बॉडी से दूसरी बॉडी में हो जाता है, ठीक है। तो मेन इसका कॉज क्या है कि बॉडी fluids के थ्रू, blood और semen के थ्रू या फिर इन इन्फेक्टेड नीडल्स अगर डॉक्टर्स या नर्सेज यूज़ कर रही हैं तो भी जो है वो AIDS हो सकता है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा एहतियात किया करें जब आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं या इवन किसी छोटे मोटे अगर आप क्लिनिक में भी जा रहे हैं तो पहले उनको बोलें कि इन स्टेराइल जो वो हमारे पास है सिरिंज है उसको यूज़ करें, और जितने भी इक्विपमेंट्स हैं, इवन आप बार्बर की शॉप पे जाते हैं तो वो ब्लेड यूज़ हुआ हुआ ब्लेड भी यूज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। उससे भी क्या होता है कि देखिए आप किसी के, किसी को तो नहीं पता, हमें तो नहीं पता कि उस बंदे को कोई ऐसी इन्फेक्शनल बीमारी है या नहीं है, तो उसके अगर शेप करते हुए या हेयर कट करते हुए उसको उसके स्किन पे कट लग जाता है तो उसका ब्लड जो है वो उस ब्लेड पे लगा हुआ होता है, ठीक है। तो देखें ये माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको हम अपनी नेकेड आई से देख भी नहीं सकते। तो काइंडली इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें कि आप जहाँ कहीं पर भी जा रहे हैं तो वहाँ पर न्यू इन चीज़ों को यूज़ किया करें और स्टेराइल हों सारी ख़ुद अपने एक बार उनसे पूछ लेना कोई बुरी बात नहीं है, या आप उनको कह देंगे कि आप एक नया इक्विपमेंट यूज़ करें तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, अगले बंदे को बुरा लगे या ना लगे आपने अपनी प्रोटेक्शन ज़रूर करनी है। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो दूसरों की लापरवाही की वजह से आपके ऊपर एक्ट हो सकती हैं या आपके अंदर इसको इसके कॉजेज़ हो सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी को ख़तरे में डाल सकते हैं। तो आप इसके लिए ख़ुद अवेयर हों, ख़ुद आपको इन सारी चीज़ों का पता हो ताकि आप इसके अगेंस्ट में ख़ुद को पहले से रेडी रखें, ठीक है। कहीं पर भी जाकर बोलना, किसी डॉक्टर को जाकर बोलना, इवन आप डेंटिस्ट के पास ही चले जाएं तो उनको बोलें कि आप जो हमारे लिए इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं उनको न्यू यूज़ करें। देखें वो आपसे पेमेंट तो उतनी ही लेंगे लेकिन आप इन चीज़ों से बच सकते हैं, ठीक है। कुछ लापरवाही की वजह से, दूसरों की लापरवाही की वजह से ये चीज़ें आपके अंदर ट्रांसफ़र हो सकती हैं। तो काइंडली ख़ुद को ख़ुद अवेयर रखें और ख़ुद हर जगह पर अप टू डेट अपने आप को रखें और किसी को ये चीज़ें कह देना कोई इतनी बुरी बात नहीं है, ठीक है। ख़ुद को प्रोटेक्ट रखना सबसे पहले है, तो अपने लिए स्टेप खुद ले लिया करें। अब देखें ये है हमारे पास दो एक प्रोग्राम्स हैं, नेशनल AIDS कंट्रोल प्रोग्राम है और दूसरा है non government organisation. Non government AIDS AIDS की कंट्रोल करने की ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो नॉन गवर्नमेंट है, ठीक है। और दूसरी हमारे पास एन ए सी पी है, नेशनल AIDS कंट्रोल प्रोग्राम, जो टीवी पर भी चलाए जाते हैं। 2015 से आलमोस्ट ये प्रोग्राम चल रहे हैं। इसमें क्या किया जाता है कि लोगों को अवेयर किया जाता है कि ऐसे काम ना करें या फिर ऐसे ख़ुद को इन चीज़ों से बचाएं, ठीक है। तो इनका मेन पर्पस यही है लोगों को अवेयर करना, उनको एजुकेशन प्रोवाइड करना अगेंस्ट ऑल these things के लोग इन चीज़ों से बच सकें, ठीक है। इससे पहले अगर मैंने इस टॉपिक को छोड़ दिया है तो इसमें आपको एक छोटा सा टॉपिक AIDS को डिस्कस करने से पहले दिया हुआ है आपकी बुक में, वो क्या है, growth in human population and its consequences. तो human population and its consequences क्या है, मींस उसके रिजल्ट्स। यानी देखें ह्यूमन पॉपुलेशन अगर इंक्रीज़ हो रही है तो उसके इंक्रीज़ होने से उससे क्या रिजल्ट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। आप देखें जो आपकी बुक में मेंशन किया हुआ है वो 2014 से 2015 यानी इस ईयर में हमारी जो पॉपुलेशन थी, मैं पाकिस्तान की बात कर रही हूँ, ठीक है, तो इसकी हमारे पास आलमोस्ट एटीन करोड़ कुछ इस तरह से है। अभी की अगर हम देखें तो ट्वेंटी फोर पर चली गई है, ठीक है। देखें ओवर पॉपुलेशन होने की वजह से ये वाली जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं और इतने प्रोग्राम्स टीवी पर भी चलाए जाते हैं, उनका पर्पस यही होता है कि ओवर पॉपुलेशंस को कंट्रोल करना, ठीक है। कपल्स को इतनी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देना कि वो उस चीज़ को कंट्रोल कर सकें। और जब ये ज़्यादा ओवर पॉपुलेशन जब होती है किसी भी एरिए में, ओवर पॉपुलेशन हम उस जगह को कहते, उस पॉपुलेशन को कहते हैं जहाँ पर एक एरिया है, ठीक है, उसकी होल्डिंग कैपेसिटी जितनी है उससे ज़्यादा वहाँ पर ह्यूमन एग्जिस्ट करते हैं, तो वो ओवर पॉपुलेशन कहलाती है। फॉर एग्जांपल अब ये वाला जितना भी एरिया है, कोई एक एरिया आप ले लें और उस एरिया के अकॉर्डिंगली हमने एस्टिमेट लगाया हुआ होता है कि इस एरिया में इतनी, इस एरिया की इतनी होल्डिंग कैपेसिटी है, मींस इतने ह्यूमंस जो हैं वो यहाँ पर इजीली सर्वाइव कर सकते हैं, उनको फूड इतना इजीली प्रोवाइड किया जा सकता है। अगर उस नंबर से ज़्यादा नंबर हो जाता है तो वो ओवर पॉपुलेशन के कैटेगरी में आता है, ठीक है। ओवर पॉपुलेशन होने की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं। देखें ग्लोबल वार्मिंग हो जाती है, हाई डिमांडिंग हो जाती है। अब देखें, अब जब जितने जितने ज़्यादा लोग हैं हमें उतनी ज़्यादा उनको रहने की जगह प्रोवाइड करनी है। अब जहाँ पर भी हमें रहने की जगह प्रोवाइड करनी है तो देखें जहाँ पर लोग नहीं रहते वहाँ पर क्या होता है, ज़्यादातर क्रॉप्स होते हैं या ट्रीज़ होते हैं, उन जंगलात को काटा जा रहा है। जब ये सारी चीज़ें की जाती हैं उनको हाउस प्रोवाइड करने के लिए, उनके लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स जब कम होंगे, ओवर पॉपुलेशन होगी, तो उनके लिए अगर हम इंस्टीट्यूट एजुकेशनल उनको पूरी अच्छी तरह एजुकेशन प्रोवाइड नहीं कर रहे तो देखिए उनके लिए भी ये एक जो है वो नामुनासिब सी बात है, या फिर उसके उस बंदे के लिए, उन बच्चों के लिए ज़िंदगी गुजारना जो है वो मुश्किल हो जाता है। तो जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होगी उसके अकॉर्डिंगली उतने ज़्यादा ओवर पॉपुलेशन में प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है। तो ये जितने भी प्रोग्राम्स या ऑर्गेनाइजेशंस अरेंज हुई हुई हैं उनका पर्पस सिर्फ इसी चीज़ को कंट्रोल करना है, ठीक है। तो ये हमारा एक छोटा सा टॉपिक था जिसको आपको आपकी बुक में AIDS से पहले डिस्कस किया हुआ है। होप सो स्टूडेंट्स आपको समझ आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो मैं अगेन आपको कह रही हूँ, आप इजीली कमेंट्स में पूछा करें। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं आपको as soon as possible reply कर दूँ। मैं।